नमस्कार आप देख रहे हैं जिन वावना टाइम्स और मैं हूँ आप सभी के साथ क्रितिका भटनागर गर्वी का सीजन चल रहा है तेज धूप और बढ़ते टेंपरीचर में अगर आपको कोई ठंडी ड्रिंक दे दे तो वा भाई मजा ही आ जाता है ज्यादतार लोग मार्केट में बेखने वाली सॉफ्ट ड्रिंक्स को पीनप प्रफर करते हैं लेकिन एक लिमेटेट कौन्टिटी से ज़ादा अगर हम इनका इंटेक करते हैं तो कहीं न कहीं हमें लॉंगर टर्म्स में हमारी बॉड़ी को नुकसान भी पहुंचा देता है सॉफ्ट ड्रिंक्स का दूसरा विकल्ब होते हैं फ्रेश जूस जो ना तो हामफुल होते हैं और इनका इन फैक्ट बॉड़ी को हाइडरेटेड रखने के साथ साथ मिनरेल्स और शुगर लेवल को भी मिन्टेन करके रखते हैं फ्रेश जूस में भी सबसे पॉपलर ऑप् परचत हैं डॉक्टर्स भी इवन इसे को पीने के सला देते हैं नारियल पानी में कैल्शियम सोरियम मैंगनेशियम और पोटेशियम जैसे जरूरे लेक्ट्रो लाइट्स मिलते हैं वहीं प्यास बुजाने के साथ साथ इस बॉड़ी को इंस्टेंट एनरजी भी मिलती है ल वज़े की बात तो यह है कि इसी वज़े से काफी सारे इडियम में भी यूज किया जाता है कई बात लोगों को लगता है कि बड़े साइस का नारियल लेंगे तो उसमें ज्यादा पानी निकलने के लिए आप नारियल को शेक करके पता लगा सकते हैं जी हां अगर पानी के चलकने की आवाज सुनाई दे तो उसे न ले वही नारियल खरी दे जिसमें से पानी की चलकने की आवाज न आए दरसल नारियल से पानी के निकलने की आवाज आने का मतलब है कि उसमें मलाई बनने लगी है और पानी कम हो गया है पुरी तरह से भरे होई नारियल में पानी क का लुफ्त भी उठा सकते हैं तो और भी ऐसी वीडियोज को देखने के लिए आप जो ररे जल्वामना टाइम्स के साथ नमस्कार